Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है Synthesis of Neostigmine bromide, जो कि एक कोलिन स्टरेज इनहिबिटर है और हमारे subject medicinal chemistry first course code BP 402T B Pharm fourth semester second year के सिलेबस में हमें देखने को मिलता है। इस वीडियो में हम लोग Neostigmine bromide की केमिस्ट्री, इसका स्ट्रक्चर और इसकी सिंथेसिस को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया कि जो Neostigmine bromide है वो एक पैरासिम्पैथोमाइमेटिक एजेंट है। ये क्या होते हैं, इनका कैसे क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं, वो सब हम लोगों ने पहले वीडियो कर रखा है। Medicinal chemistry की जो playlist है उसमें आपको मिलेगा। और ये पैरासिम्पैथोमाइमेटिक एजेंट तो है और साथ ही साथ ये एक रिवर्सिबल एसिटाइल कोलिन स्टरेज इनहिबिटर है। जो एसिटाइल कोलिन स्टरेज एंजाइम होता है उसको इनहिबिट करके अपना काम ये शो करता है। तो ये आ, माना जाता था कि जो Neostigmine है वो एक फाइगोस्टिग्मिन जो ड्रग है उसी का एक एनालॉग है और इसका स्ट्रक्चरल एनालॉग बना करके एक नई ड्रग जो है बनाई गई थी। अगर इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो जो Neostigmine है वो एक क्वाटनरी अमोनियम आयन है। क्वाटनरी अमोनियम आयन क्या होता है पहले हम समझने की कोशिश करें। जब कभी जैसे अमोनिया है तो नाइट्रोजन में वहाँ पे तीन हाइड्रोजन्स होते हैं, अगर नाइट्रोजन पर एक जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो भी अगर बॉन्ड बना लेता है तब इस प्रकार का जो आयन बनता है उसे हम लोग क्वाटनरी अमोनियम आयन कहते हैं। मतलब कि यहाँ पर चार बॉन्ड्स आपको देखने को मिलेंगे क्योंकि जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं नाइट्रोजन पे वो भी बॉन्ड फॉर्मेशन में चले जा रहे हैं। तो इसे फिर यहाँ पर हम प्लस चार्ज से दिखाते हैं और ये बनता है हमारा क्वाटनरी अमोनियम आयन। और अगर हम बात करें Neostigmine की तो ये एक एराइल क्वाटरनियम आयन है, यानी कि एनिलीनियम आयन है। एनिलीनियम आयन क्या होता है, जो हमारी एनिलीन है, हम एनिलीन को जानते हैं जैसे कि बेंजीन रिंग, और बेंजीन रिंग के ऊपर अगर नाइट्रोजन लगा हो, अमीन ग्रुप लगा हो, तो उसे हम लोग एनिलीन बोलते हैं। अब इस एनिलीन ग्रुप में जो हाइड्रोजन्स थे उनको हमको रिप्लेस करना है और मिथाइल सब्स्टिट्यूएंट लगाना है, यानी एक दो तीन, तीन यहाँ पर सी एस थ्री ग्रुप से जो हमको क्या कर देना है यहाँ पर रिप्लेस करना है। तो ये क्वाटनरी आयन होगा क्योंकि यहाँ पर जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन था उससे एक और सी एस थ्री ग्रुप यहाँ पर आके जुड़ गया। तो तीन जो है वो सी एस थ्री जुड़े हुए हैं और एक क्या जुड़ा हुआ है यहाँ पर बेंजीन रिंग जुड़ी हुई है इस नाइट्रोजन पर। यही चीज़ यहाँ पर लिखा है। और इस तरीके के आयन को हम लोग एलिनीनियम आयन के नाम से जानते हैं क्योंकि ये एनिलीन से बना हुआ है, तो इसीलिए क्या बोलेंगे इसको एनिलीनियम आयन। और ये एनिलीनियम आयन यहाँ पर जो है उसमें से हाइड्रोजन्स होते हैं एग्जैक्टली एनिलीनियम में, तो उसको हटा करके क्या लगाया गया है, मिथाइल सब्स्टिट्यूएंट लगाया गया है। तीन मिथाइल सब्स्टिट्यूएंट लगा हुआ है। और इसी एनिलीनियम आयन के पोजीशन नंबर थ्री यानी कि वन टू थ्री इस पोजीशन पर, ये जो आपका थर्ड पोजीशन है, इस थर्ड पोजीशन पर हमको एक सब्स्टिट्यूशन लगाना है और वो है हमारा डाई मिथाइल कार्बोमाइल ऑक्सी। इस डाई मिथाइल कार्बोमाइल ऑक्सी को हम लोग डाई मिथाइल अमीनो कार्बोनिल ऑक्सी के नाम से भी जानते हैं। तो बड़ा सिंपल सा ग्रुप होता है, एक ऑक्सीजन से ये जुड़ा हुआ है, ऑक्सी वर्ड है तो ऑक्सीजन से जुड़ा होगा कार्बोनिल ग्रुप या कार्बोमाइल ग्रुप क्या होता है, तो कार्बोनिल ग्रुप होता है उसके साथ अगर नाइट्रोजन लगा हो तो उसी को हम लोग कार्बोमाइल के नाम से जानते हैं। अब इस पे भी जो ये कार्बोनिल ग्रुप का ये जो नाइट्रोजन है कार्बन, कार्बोमाइल ग्रुप का, इस पर दो मिथाइल ग्रुप जो है वो आपको लगा देना है, तो ये कहलाएगा डाई मिथाइल कार्बोमाइल ऑक्सी, या इसी को हम कह सकते हैं डाई मिथाइल अमीनो कार्बोनिल ऑक्सी, ठीक है। और ये जो ग्रुप है वो हमें कहाँ लगाना है, इस पोजीशन नंबर थ्री पे। और जैसे आप इसको लगा दीजिएगा आपका Neostigmine का जो स्ट्रक्चर है वो बन करके आपके सामने आ जाएगा। ध्यान रखना है ये वाला जो साइड चेन वाला जो हमारा नाइट्रोजन है ये क्वाटनरी आयन में नहीं है, जबकि इस नाइट्रोजन के ऊपर जो जो बेंजीन रिंग के ऊपर जो नाइट्रोजन लगा हुआ है वो क्वाटनरी आयन में है। बस हमको इसका ध्यान रखना है, यहाँ पे दो नाइट्रोजन है, इसका ध्यान रखना है। अब अगर हम बात करें Neostigmine bromide की, तो जब ये क्वाटनरी आयन में कन्वर्ट हो रहा है तो इसको एक क्या नाम है आयनिक फॉर्म में जो है निगेटिव आयन वाला भी चाहिए, तो ब्रोमाइड या सल्फेट इस तरीके से ये बनता है। तो Neostigmine bromide की अगर बात करें तो ये ब्रोमाइड सॉल्ट होता है Neostigmine का। तो आइए Neostigmine bromide का एक स्ट्रक्चर हम फटाफट अपनी इन्हीं सभी बातों से मिल करके बना लेते हैं। तो यहाँ पर तो सबसे पहले हमको देना पड़ेगा एक बेंजीन रिंग, ठीक है। तो एक बेंजीन रिंग बना लीजिए सबसे पहला काम। तो एक तो ये बन गई बेंजीन रिंग हमारी, ठीक। और इस बेंजीन रिंग में हमको मालूम है कि यहाँ पर डबल बॉन्ड्स होंगे। अब किसी भी एक पोजीशन पर, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर लगा ले रहे हैं, यहाँ पर हमने जो है नाइट्रोजन क्वाटनरी जो हमको आयन बनाना है वो हम बना रहे हैं। तो इस पर क्या लगाना है हमको, सी एस थ्री लगाना है, एक सी एस थ्री, ये हो गया हमारा दूसरा सी एस थ्री, ये हो गया हमारा तीसरा सी एस थ्री। तो तीन जो है वो सी एस थ्री ग्रुप्स आपको यहाँ पर लगा लेने हैं। और जब भी तीन आ, मतलब चार ग्रुप क्या नाम है बॉन्ड बना रहा है, क्योंकि lone pair of electron use हो गया, तो आप हमेशा यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज जरूर दिखाएंगे इस नाइट्रोजन के ऊपर। नाउ इसके पोजीशन नंबर ये हो गया वन, ये हो गया टू, अब नंबरिंग करेंगे तो वन यही होगा जहाँ ये ग्रुप लगा है, ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव और ये सिक्स। ये जो थ्री पोजीशन है, इस थ्री पोजीशन पर हमको ये ग्रुप लगा देना है और हमारा जो स्ट्रक्चर वो बन जाएगा। तो यहाँ पे आएगा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के साथ आएगा कार्बोनिल ग्रुप, कार्बोनिल ग्रुप के साथ आएगा अमीनो, जिसमें अमीनो में नाइट्रोजन है, और इस नाइट्रोजन के दोनों हाइड्रोजन को हटा करके यहाँ पर भी C H three C H three लगा देना है। तो ये जो ग्रुप बना इसी को हम लोग बोल रहे हैं डाई मिथाइल। देखिए दो है ना, दो मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, तो इसको बोल रहे हैं डाई मिथाइल कार्बामोइल। कार्बामोइल तब बोलते हैं जब इन दोनों को एक साथ ले लेंगे, यानी कि एमाइड ग्रुप को, ठीक है। तो कार्बोमोइल और ये ऑक्सी, ऑक्सी क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है, तो ये क्या कहलाएगा, ऑक्सी। या इसी को हम लोग इसी को बोल सकते हैं, आईपीएसी नोमेनक्लेचर में दोनों नाम यूज होता है। जैसे कि इसमें हम बोल सकते हैं डाई आ, मिथाइल, डाई मिथाइल तो रहेगा ही। अब कार्बोमोइल की जगह हम यूज़ करें डाई मिथाइल अमीनो और इसको कार्बोनिल बोलते हैं, तो ये सी डबल बॉन्ड को कार्बोनिल बोलते हैं, तो ये हो जाएगा कार्बोनिल, और ये ब्रैकेट में आ जाएगा क्योंकि ये इस कार्बोनिल पे जुड़ा हुआ है। और फिर एक और ब्रैकेट लगा करके क्या बना देंगे, ऑक्सी। तो ऑक्सी तो रहेगा, ऑक्सी कहीं नहीं जाएगा, ठीक। तो ये दोनों में से जो आपको सही लगे वो आप बोल सकते हैं इस पूरे ग्रुप को। ये जो है वो हमारा एनिलीनियम आयन बन चुका है। ये जो बेंजीन रिंग के ऊपर अगर नाइट्रोजन लगा हुआ है तो इसी को हम लोग N N N tri methyl benzenium ion के नाम से इसको डालेंगे, या फिर इसी को आप लोग सिंपल शब्दों में एनिलीनियम आयन का ये स्ट्रक्चर जो है यहाँ पर हमको देखने को मिल रहा है। क्योंकि हमें Neostigmine bromide पढ़ना था तो यहाँ पे प्लस है, तो हम यहाँ इसके साथ बी आर माइनस को जोड़ देंगे तो ये हमारा स्ट्रक्चर कंप्लीट हो जाएगा। और इसी स्ट्रक्चर को हम लोग नाम देंगे Neostigmine bromide. तो नाम इसको दे दीजिए, इसको जानता जाता है Neostigmine bromide के नाम से, ठीक है। तो ये हो गया हमारा स्ट्रक्चर। अब इसी स्ट्रक्चर से हम इसका आईयूपीएसी नाम भी निकाल सकते हैं। याद रखिएगा जब भी स्ट्रक्चर के बारे में बताइए तो स्ट्रक्चर जरूर, स्ट्रक्चर के साथ नाम जरूर बताइए। तो हम देख रहे हैं जो थर्ड पोजीशन है, इस थर्ड पोजीशन पर डाई मिथाइल अमीनो कार्बोनिल ऑक्सी जो हमने नीचे लिखा था वो नाम है, और जो पहला पोजीशन है जो जो हमारा एलिनियम आयन है उसके नाइट्रोजन पर क्योंकि तीन मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं इसीलिए इसे हम बोलेंगे एन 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 ट्राई मिथाइल, और ये क्या बन गया, बेंजीन एमिनियम आयन, और इसी के साथ ब्रोमीन क्योंकि जुड़ा हुआ है तो ब्रोमाइड यहाँ पर, sorry bromide ion, bromide ion लिखा हुआ है तो इसीलिए ब्रोमाइड यहाँ पर जोड़ दिया। तो ये जो नाम बन गया ये इसका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर आपके सामने है, बिल्कुल इसी स्ट्रक्चर से हम लिख सकते हैं। तो ये हो गया इसका स्ट्रक्चर और इसकी केमिस्ट्री और इसका आईयूपीएसी नेम। अब हम चलते हैं इसकी सिंथेसिस की तरफ। तो अब बात करते हैं Synthesis of Neostigmine bromide की। तो Neostigmine के बनाने के कई सारे मेथड्स हैं, कुछ पेटेंटेड मेथड्स भी हैं, जब आप गूगल करिएगा तो आपको मिलेगा, कई किताबों में कई सारे मेथड्स आपको देखने को मिल सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको सबसे सिंपलेस्ट मेथड दे रहा हूँ या सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला मेथड दे रहा हूँ, जो कि सिर्फ दो स्टेप में ये रिएक्शन जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। और ये, ये ड्रग काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो एग्जाम में पूछी जाती है, तो आप आसान से उसको लिख लीजिए। तो जो Neostigmine है उसको हम लोग सिंपली बोलते हैं एनालॉग होता है फाइसोस्टिग्मिन का, ये हमने आपको पहले भी बताया। और इसका जो स्ट्रक्चर है वो कुछ फाइसोस्टिग्मिन से मिलता जुलता भी है, बट वहाँ पर जो है वो एक बाईसाइक्लिक रिंग सिस्टम देखने को मिलता है, हम यहाँ पर ओपन चेन रखते हैं, बस ये अंतर है। अब यहाँ पर अगर हमें Neostigmine बनानी है तो हम कैसे बनाएंगे, हम थ्री डाई मिथाइल अमीनोफिनॉल लेंगे, एक फिनॉल लेंगे यानी कि बेंजीन रिंग के ऊपर OH ग्रुप, जिसके थर्ड पोजीशन पर एक अमीनो ग्रुप है जहाँ पर हाइड्रोजन को हटा करके दो मिथाइल ग्रुप लगाया, तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे, थ्री डाई मिथाइल अमीनोफिनॉल। इसकी reaction N di methyl carbamoyl chloride के साथ हमको करानी होगी, या जिसे हम लोग di methyl amino carbonyl chloride भी बोल सकते हैं या कार्बोमाइल एक साथ करके बोल सकते हैं। तो ये हमको लेना है और जब इन दोनों को लीजिएगा तो एक इंटरमीडिएट बनेगा जिसे हम लोग कार्बामेट इंटरमीडिएट या फिर डाई मिथाइल कार्बामेट इंटरमीडिएट के नाम से जानते हैं। अब इस डाई मिथाइल कार्बामेट जो इंटरमीडिएट बन रहा है उसका हमको वापस से एक बार फिर से उसमें एल्काइलेशन करना पड़ता है या उसको हम लोग क्वाटनरी आयन में कन्वर्ट करते हैं, इसलिए क्वाटनाइज यहाँ पे वर्ड यूज़ किया गया है। वो करते हैं किसके साथ करेंगे, मिथाइल ब्रोमाइड के साथ, तो वहाँ पे ब्रोमाइड ग्रुप भी आ जाएगा, जिसे मिथाइल ब्रोमाइड को आईयूपीएसी नेम में हम लोग ब्रोमोमीथेन के नाम से जानते हैं, तो वो हम यहाँ पे डालेंगे तो वहाँ पे एक और एक्स्ट्रा मिथाइल ग्रुप जो जुड़ना है नाइट्रोजन पे वो जुड़ जाएगा और ब्रोमाइड ग्रुप भी आ जाएगा और हमको स्ट्रक्चर मिल जाएगा। तो आइए अब जितनी बातें मैंने कही इसको करके देख लेते हैं रिएक्शंस के फॉर्म में। तो सबसे पहले जो है हमको लेना है एक थ्री डाई मिथाइल अमीनोफिनॉल। तो थ्री डाई मिथाइल अमीनोफिनॉल क्या होता है, एक जो है सिंपल सा ब्लू पेन से लिखेंगे तो चला अच्छा दिखेगा आपको। ये हो गया हमारा एक तो बेंजीन रिंग और इस पर फिनॉल ग्रुप लगा लेना है, तो ये हो गया OH मान लीजिए हमने यहाँ लगा दिया, और इस पर जो है एक डाई मिथाइल है तो नाइट्रोजन अमीनो ग्रुप है, डाई मिथाइल अमीनो, तो यहाँ पर सी एच थ्री और सी एच थ्री ऐड कर दीजिए, तो ये डाई मिथाइल हो गया। और ये कहाँ पे लगा हुआ है, थर्ड पोजीशन पे लगा हुआ है, तो इस आ, फिनॉल ग्रुप के थर्ड पोजीशन पर वन टू थ्री, तो इसीलिए इसको हम लोग बोलेंगे थ्री डाई मिथाइल अमीनोफिनॉल, ठीक है, इसका नाम ये फिनॉल ग्रुप है, OH ग्रुप है। आप इसको बनाने के लिए यहाँ पर Cl लेकर के फिर इसकी एक रिएक्शन जो है वो KOH के साथ करके भी यहाँ तक आ सकते हैं, कुछ किताबों में वहाँ से भी दिया हुआ है, हम सीधे यहीं से बना रहे हैं। अब इसका रिएक्शन जो है वो हमको कराना है, एक रिएक्टेंट है हमारे पास एन डाई क्या लेना था, एन डाई मिथाइल कार्बोमिल क्लोराइड, तो आप ये ले लीजिए। ये क्या है, सिंपल सा है Cl और इसके साथ जुड़ा हुआ है सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर नाइट्रोजन, और इस नाइट्रोजन पर सी एच थ्री जो है वो जुड़े हुए हैं, दो सी एच थ्री यहाँ पर जुड़े हुए हैं, तो इसे हम लोग बोलते हैं एन डाई मिथाइल या एन एन डाई मिथाइल भी हम बोल सकते हैं, डाई मिथाइल कार्बा कार्बामोइल क्लोराइड, ठीक है। तो इसको आप इस नाम से भी बोल सकते हैं या फिर इसी को हम बोल सकते हैं di methyl amino carbonyl chloride, ये भी बोल सकते हैं, दोनों नाम आप बोल सकते हो। तो इसको हम लोग को ले लेना है। अब जब इन दोनों को एक साथ आप लेंगे तो होगा क्या, यहाँ से आप दिख रहा है कि ये यहाँ से H, यहाँ से Cl, ये दोनों आपस में जुड़ेंगे और HCl जो है वो बाहर निकलेगा। सिंपल यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी और जब इसमें से क्या निकल जाएगा, HCl जो है वो बाहर निकल जाएगा। और ये पूरा का पूरा जो हमारा कार्बोनिल ग्रुप है, डाईमिथाइल कार्बोनिल ग्रुप, ये इस ऑक्सीजन के ऊपर जुड़ के कार्बामाइड जो है इंटरमीडिएट वो हमको बना करके दे देगा। तो आइए फटाफट इसका जो है कार्बामाइल इंटरमीडिएट बना लेते हैं। तो यहाँ पर बेंजीन रिंग जो थी वो तो रहेगी ही, इसमें तो कोई अंतर नहीं आएगा, ठीक है। ये बेंजीन रिंग यहाँ पर है हमारी। अब देखिए कहाँ पर बदलाव हो रहा है, इस जगह पे हो रहा है। तो ये ऑक्सीजन है और इस ऑक्सीजन के साथ जो है वो पूरा का पूरा ये ग्रुप जो है वो जुड़ जाएगा। तो इसको जोड़ देते हैं, C double bond O N C H three C H three, देखिए जुड़ गया। और इस इस जगह पे जो नाइट्रोजन था वो बिल्कुल अपनी जगह पे रहेगा, अमीनो ग्रुप। यहाँ पर सी एच थ्री है, यहाँ पर सी एच थ्री है, ये अपनी जगह पर रहेगा, ठीक। अब हम सभी को मालूम है कि यहाँ पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक रहता है नाइट्रोजन पे, तो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। नेक्स्ट स्टेप में जो हम रिएक्शन करनी है, जो आपने ये क्वाटनाइज की बात की है या एल्काइलेशन की बात की है तो वो कर देना है। इसकी रिएक्शन करा देनी है किसके साथ, C H three B R के साथ, ब्रोमोमीथेन या फिर मिथाइल ब्रोमाइड के साथ। तो हम यहाँ पर C H three B R जो है वो ले ले रहे हैं, जिसे हम लोग ब्रोमोमीथेन के नाम से जानते हैं, ठीक है, या फिर हम इसे मिथाइल ब्रोमाइड भी बोल सकते हैं। और ये जो बना है ये एक इंटरमीडिएट बना है जिसका नाम है डाई, एक जनरल नेम है कार्बामाइड, सॉरी कार्बामेट, और ये एक इंटरमीडिएट है, ये हमारा इंटरमीडिएट बन गया। अब इस इंटरमीडिएट का इसकी रिएक्शन किसके साथ कराएंगे हम लोग, ब्रोमोमीथेन के साथ, और हमें हमारा फाइनल ड्रग जो है वो मिल जाएगा। कैसे मिलेगा, ये जो आपका आप देख पा रहे हैं यहाँ पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये lone pair of electron attract करेंगे इस मिथाइल ग्रुप को, क्योंकि ये बी आर माइनस और सी एच थ्री प्लस में टूटेगा और ये इसके साथ क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। तो ये यहाँ पर आकर के जुड़ जाएगा मिथाइल ग्रुप और बी आर माइनस जो है वो अलग हो जाएगा। लेकिन क्योंकि यहाँ पे प्लस चार्ज आएगा, क्योंकि ये अपना इलेक्ट्रॉन दे रहा है, डोनेट कर रहा है, ये एक बेसिक कैरेक्टर शो करता है, तो जब इस पर प्लस चार्ज आएगा तो ये बी आर माइनस भी इन्हीं के साथ जुड़ करके सॉल्ट फॉर्मेशन में रहेगा, तो एक सॉल्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा और हमें Neostigmine bromide जो है वो मिल जाएगी। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पर कुछ भी निकलना नहीं, सिंपल जोड़ देना है, तो जोड़ दीजिए और आपका स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो हम बना ले रहे हैं, ये हो गया हमारा बेंजीन रिंग, जैसा था वैसे के वैसा। यहाँ पर O C double bond O यानी कि N N N N dimethyl carbonyl जो ग्रुप है वो हमको यहाँ पे मिल जाएगा, कार्बोमाइल ग्रुप। ये हो गया C S three, C S three, यहाँ पर सी एच थ्री को नहीं जोड़ना है, ये ध्यान रखना है, यहाँ पर जुड़ेगा ये। तो इस नाइट्रोजन पर यहाँ पर सी एच थ्री एक है, यहाँ पर भी सी एच थ्री है और एक और सी एच थ्री जुड़ गया, तो तीन सी एच थ्री हो गए, पहले दो थे अब तीन हो गए। तीन होने पर यहाँ पर क्या जाएगा, पॉजिटिव चार्ज, और बी आर माइनस जो है वो यहाँ पर जुड़ा रहेगा। तो ये जो स्ट्रक्चर बन के आपके सामने आ चुका है, इसी का नाम है Neostigmine bromide. तो बहुत ही सिंपल सी सिंथेसिस है, इससे सिंपल सिंथेसिस आपको नहीं मिलेगी। हमको थ्री डाईमिथाइल अमीनोफिनॉल जो है वो ले लेना है और इसकी रिएक्शन जो अमीनोफिनॉल है हमारा, इसकी रिएक्शन हमको करानी है किसके साथ, एन डाईमिथाइल कार्बोनिल क्लोराइड के साथ। यहाँ से सी एल, यहाँ से एच, एच सी एल जो है वो बाहर निकलेगा, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी। ये हमारा कार्बोनिल डाईमिथाइल कार्बोनिल जो ग्रुप है ये पूरा का पूरा जो है वो ऑक्सीजन के साथ जुड़ेगा और कार्बामेट का फॉर्मेशन हो जाएगा। ये जो कार्बामेट फॉर्मेशन हो रहा है, यहाँ पे देखिए सिंपल जोड़ दिया, यहाँ कोई बदलाव नहीं हुआ। यहाँ पे जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इस नाइट्रोजन के साथ जो है वो पड़े हुए थे वो अब पार्टिसिपेट करेंगे, क्योंकि नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ पर ब्रोमोमीथेन जो है वो डालेंगे। इस ब्रोमोमीथेन की प्रेजेंस में ये बॉन्ड टूटेगा, बी आर माइनस और सी एच थ्री प्लस में, ये सी एच थ्री प्लस जो है वो इस नाइट्रोजन के साथ क्या करेगा, बॉन्ड बना लेगा इस लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को लेकर के, और आपको यहाँ पर क्वाटनरी आयन जो है वो बन जाएगा, एल्यूमिनियम आयन, और इसके साथ ही साथ बी आर माइनस भी यहाँ रहेगा और हमें जो स्ट्रक्चर मिलेगा वही होगा हमारी ड्रग का structure, that is neostigmine bromide. तो ये थी आज का हमारा टॉपिक जहाँ पे हमने Neostigmine bromide की स्ट्रक्चर, उसका नॉमेनक्लेचर, प्रॉपर्टीज, जो केमिकल प्रॉपर्टीज है उसकी जो केमिस्ट्री है और साथ ही साथ जो रिएक्शन है, इसकी सिंथेसिस जो है वो बहुत ही आसान सी, जो सबसे आसान सिंथेसिस है वो मैंने यहाँ पर आपको बता दी। ये टॉपिक छूटा हुआ था आपके सिलेबस में, इसको हमने यहाँ पर अपडेट कर लिया है। इसके अलावा Medicinal chemistry के ज़्यादातर टॉपिक्स जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो हम पहले अपलोड, अपलोड कर चुके हैं। उसका जो playlist का लिंक वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप बाकी सिंथेसिस सार इत्यादि जो केम-, उसके केमिकल नेचर हैं या केमिकल क्लासिफिकेशन वगैरह है वो आप वहाँ से देख सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।